Hello friends, welcome to this YouTube channel. आज की वीडियो में हम HP jbt tet के question paper को डिस्कस करने वाले हैं, जो कि 26 नवंबर 2023 को कंडक्ट करवाया गया था। इसमें हम स्पेशली मैथ सेक्शन को कवर करेंगे और उसके सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए और देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? पी क्यू आर एक त्रिभुज है जिसमें पी समकोण है। यदि पी क्यू 10 सेंटीमीटर है, पी आर 24 सेंटीमीटर है, तब क्यू आर क्या होगा? अब यहाँ पे पी क्यू आर त्रिभुज दी गई है, हमें ये वाली भुजा ज्ञात करनी है, ठीक है। तो ये 10 सेंटीमीटर है, ये 24 सेंटीमीटर है, तो आपको पता ही ये क्या होगी, ये होगी अंडर रूट ऑफ 10 का स्क्वायर जमा 24 का स्क्वायर। तो क्या होता है, 10 का स्क्वायर होता है 100, 24 का 576, तो 676 हो गया। इसका अंडर रूट क्या होता है, 26। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 92 क्या है, दशमलव जीरो पॉइंट सिक्स फाइव भिन्न को प्रतिशत में बदलो। तो प्रतिशत में कैसे बदलते हैं, जो भी है उसको लिख दो पहले 0.65। अब इसको बटा सौ करके लिखो, मतलब पैंसठ, ये जो दो दशमलव स्थान है इसका बटा सौ नीचे लगा दो, और प्रतिशत में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड परसेंट लिख देना है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट लिख देना, मतलब सौ प्रतिशत साथ में, सौ भी और प्रतिशत भी दोनों साथ में लिखने हैं। ये दोनों कट जाएंगे तो क्या आ जाएगा, पैंसठ प्रतिशत हमारा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 93 क्या है, मीना ने नौ प्रतिशत वार्षिक दर से एक वर्ष पश्चात 45 साधारण ब्याज के रूप में दिए, उसने कितने उसने कितना धन उधार लिया था। अब सिंपली देखो, यहाँ पे एक चीज हमारे पास 9 दी गई है, एक 45 दी गया है। दर तो एक साल के लिए है, तो एक साल के लिए मतलब दर प्रतिशत पे कोई चेंज नहीं आएगा इसमें। तो इसको ट्रिक से करने का आसान तरीका क्या है, 9 और 45, 9 के पास 45 कब आएगा, जब नौ, 9 को हम किससे गुणा देंगे, 5 से गुणा देंगे ना। तो यहाँ पे 5 किसके साथ में लगा हुआ है, इसके साथ में, तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। वैसे तो आपको आता है ये formula I is equal to P R T upon hundred, इससे भी निकल जाएगा। आई 45 है, पी निकालना है, आर 9 है, एक टाइम एक वर्ष दिया हुआ है और ये 100, तो नौ पंजे पैंतालीस और ये आ गया 500, तो ऐसे भी आ जाएगा। लेकिन शॉर्टकट तरीका ये है, नौ पंजा पैंतालीस, तो 500 अगर मूलधन होगा तभी ब्याज 45 होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 94 क्या है, क्रय विक्रय के सौदे में कितना लाभ या हानि हुई बताइए। एक स्कर्ट 250 में खरीद कर 150 में बेची गई। अभी खरीदा किसमें था, 250 में, तो हानि के लिए क्रय मूल्य पहले आता है, वैसे हानि होगी। अभी खुद ही देखिए, अगर खरीदा इतने में है और बेचा इतने में तो हानि हुई ना। 250 माइनस 150, अब बटा नीचे क्या आएगा, नीचे वही आएगा जो पहले था। पहले क्या था, 250।
दो सौ पचास। तो सौ बटा दो सौ पचास प्रतिशत के लिए सौ लगा देंगे, इससे ये कट गया पच्चीस चौका सौ और चालीस प्रतिशत हानि होगी, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 95 में क्या दिया हुआ है, नीचे दी गई आकृति क्या है, व्यास के साथ एक अर्धवृत्त है, इसका परिमाप क्या होगा। अब ये आकृति दी हुई है, अब परिमाप निकालना, परिमाप का मतलब क्या होता है, ये सारा प्लस ये। तो परिमाप पहले हम अर्धवृत्त का निकालेंगे, पूरे वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर, अर्धवृत्त का क्या होगा पाई आर प्लस ये पूरा टेन ही आ जाएगा। तो पाई की वैल्यू क्या होती है थ्री पॉइंट वन फोर, are कितना है, अब ये दस है तो आर पाँच होगा, जमा दस आ गया, पाँच तीन पंद्रह, मतलब पंद्रह के करीब आएगा ना, ये पंद्रह समथिंग आएगा, मतलब पंद्रह के नज़दीक ही होगा, ठीक है। और पंद्रह में दस जोड़ देंगे तो क्या होगा पच्चीस, मतलब ये आएगा पच्चीस पॉइंट समथिंग, तो पच्चीस पॉइंट सात ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सिक्स क्या है, यदि संख्या दी है तो x का मान ज्ञात करना है इसमें। ये तो बहुत ही सिंपल है, इसको ऐसे करते हैं, x बटा दो माइनस एक बटा पाँच बराबर x बटा तीन माइनस सॉरी प्लस यहाँ पे एक बटा चार। X वाली साइड को एक साइड ले आते हैं, x बटा दो माइनस हो जाएगा इधर, x माइनस एक्स बटा तीन आ गया यहाँ पे ना, माइनस एक्स बटा तीन बराबर एक बटा चार जमा एक बटा पाँच। अब ये इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, three x minus two x बटा छः पाँच जमा चार बटा बीस। तो ये आ गया हमारे पास यहाँ पे x बटा छः बराबर नौ बटा बीस, दो तीन छः, दस दूनी बीस, तीन होगा, नौ तीन सत्ताईस बटा दस आ गया हमारे पास। तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन क्या है, एक समपंचभुज का परिमाप सौ सेंटीमीटर है, प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। अभी ये समपंचभुज है, मतलब जो पांच भुजाएं इसकी, ये ये होती है समपंचभुज, इसकी पांचों भुजाएं समान है, ठीक है। अगर ये समान है और इसका परिमाप सौ सेंटीमीटर है, मतलब बराबर बराबर भुजाएं हैं और भुजाएं कितनी है पांच, तो हर भुजा कितनी होगी बीस सेंटीमीटर की होगी, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हमारा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट क्या है, ये तो सिंपल आइडेंटिटी दी हुई है, मैं क्वेश्चंस में कई बार इनको यूज करता हूँ, उनको बताता भी हूँ। तो इसमें क्या होगा, जब ए की पावर m बटा ए की पावर n होता है, तो जब ये बटे में होते दोनों तो उनकी घातें क्या होती है माइनस हो जाती है, m माइनस एन हो जाता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 99 है, माल से लदा एक ट्रक 25 मिनट में 14 किलोमीटर चलता है, यदि चाल वही रहे तो वह पाँच घंटे में कितनी दूरी तय करेगा। अब यहाँ पे पाँच घंटे दिए हुए हैं, अब और ये 25 मिनट की दूरी दी हुई है 14 किलोमीटर, तो एक काम करते हैं हम इस पाँच घंटे को भी मिनट में बदल लेते हैं। अभी दूरी वाला फार्मूला लगा के तो लेंथी हो जाएगी क्योंकि किलोमीटर पर आवर में आपको स्पीड निकालनी पड़ेगी, इससे अच्छा है घंटे को ही मिनट में कन्वर्ट कर लेते हैं ना। अब पाँच घंटे में कितने मिनट होते हैं, 300 मिनट होते हैं ना, और ये 25 मिनट में 14 किलोमीटर चल रहा है, मतलब हम इसको 25 से डिवाइड कर लेते हैं एक बार, तो 14 14 के सेगमेंट बन जाएंगे ना हमारे पास। 25 चौका 100 होते हैं तो 4 8 12, तो 12 आ गए यहाँ पे। तो 12 को अगर 14 से हम गुणा करेंगे तो टोटल 5 घंटे की दूरी आ जाएगी हमारे पास। तो 12 को 14 से गुणा करते हैं, 12 चौका 48 और 12 एकम 12, सॉरी यहाँ पे 12 होगा, तो 8 4 2 6 और 1, तो 168 आ जाएगा हमारे पास। तो कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 100 दिया हुआ है, 5 मीटर का किलोमीटर से अनुपात होगा। अब अनुपात का मतलब क्या होता है? बटा, तो 5 मीटर बटा 10 किलोमीटर। अब किलो का मतलब क्या होता है? हजार, ठीक है, ये प्रीफिक्सेस है ना, आपको deca hecto kilo mega giga ये सारी प्रीफिक्सेस होती है, ये आपको पता होनी चाहिए। Deci centi milli micro nano ये छोटी प्रीफिक्सेस होती हैं नेगेटिव साइन के साथ, ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो किलो का मतलब हजार होता है, 5 मीटर बटा 10 गुणा हजार मीटर वही रह गया। अब 5 दूनी 10 होता है, मतलब एक अनुपात दो, दो के पीछे हजार, मतलब 2000। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा हमारा। क्वेश्चन नंबर 101 क्या है हमारे पास? अनिल ने अपनी रसोई के फर्श पर सफेद वर्गाकार टाइल ने लगाने की सोची है। टाइल का हर किनारा 10 सेंटीमीटर का है, इसकी उसकी रसोई 220 गुणा 180 चौड़ी है, कितनी टाइलों की जरूरत पड़ेगी? ठीक है, तो 220 मान लो लंबाई है और 180 चौड़ाई है, और टाइल की लंबाई क्या है? 10 और चौड़ाई भी 10 ही है। तो इसको सिंपली हम यहाँ से काट देते हैं, तो 22 गुणा अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस, छः छः तीन नौ तीन, तीन सौ छियानवे टाइलों की इसको जरूरत पड़ेगी। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो गया हमारा, ठीक है। ऐसे करके सिंपल ट्रिक से मैंने इसको सॉल्व किया है, ज़्यादा झमेले में पड़ने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ डेटा देखना है और आपको आइडिया लगाना है कि कैसे सॉल्व होगा, फॉर्मूले की भी जरूरत नहीं पड़ती है तब। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। 102 क्वेश्चन क्या है? भिन्न 2.34 को लघुत्तम रूप में लिखिए। लघुत्तम रूप मतलब छोटे से छोटे रूप में लिखना है, तो 2.34 है, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 234/100, ठीक है। अब हम इसको ऐसे लिख सकते हैं दो चौंतीस बटा सौ, ऐसे करेंगे ना 200 प्लस चौंतीस हो जाएगा, 234 हो जाएगा। तो अब इसको काटते हैं हम, 17 50, दो से कट गया ना, तो दो सत्रह बटा पचास आ गया हमारे पास। इससे छोटा रूप कोई नहीं हो सकता है क्योंकि ये फिर पॉइंट में आ जाएगा। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है हमारा।
क्वेश्चन नंबर 103 क्या है, बहत्तर किताबों का भार 9 केजी है, तो 40 किताबों का भार कितना होगा। अभी इसको सिंपल मेथड है इसका एक, अगर ऐसे लिख सकते हैं हम, बहत्तर किताबों का भार कितना है, 9 केजी है, ठीक है, 9 केजी। तो एक किताब का भार कितना होगा, नौ बटा बहत्तर, तो 40 किताबों का भार कितना होगा, नौ बटा बहत्तर गुणा चालीस, नौ आठ बहत्तर, आठ पंजा चालीस, तो पाँच के जी हमारे पास राइट आंसर आ गया, ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 104 के हमारे पास मान ज्ञात कीजिए, इसका हमें मान ज्ञात करना है, तो मान सिंपली इसको सॉल्व करना है, तीन बटा तेरह भाग है यहाँ पे माइनस चार बटा पैंसठ, ठीक है। तो ध्यान रखना यहाँ पे अगर कभी भाग दिया हो तो हम इसको कैसे करते हैं, इसके लिए एक ट्रिक है, तीन बटा तेरह करके इसको गुणे में कन्वर्ट कर दो और जो ये दूसरी वाली संख्या है इसको उल्टा कर दो, तो पैंसठ बटा चार आ जाएगा, माइनस तो वैसे ही रहेगा, तो तेरह पंजा पैंसठ आ गया, ठीक है। तो पाँच तीन पंद्रह और आ, क्या आ गया यहाँ पे, चार तो वैसे ही आ गया, तो माइनस पंद्रह बटा चार, ऑप्शन सी राइट आंसर है हमारे पास। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 105 क्या है, एक अर्ध गोलाकार कटोरी की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर है, इसके अंदर भरे जा सकने वाले पानी का आयतन क्या होगा। अब त्रिज्या हमारे पास दी गई है 3.5, तो अर्ध गोले का आयतन कितना होता है, आपको पता है गोले का आयतन कितना होता है, चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ये होता है गोले का आयतन। अर्ध गोले का मतलब क्या हुआ, इसको आधा कर दो, ये पूरा आयतन है ना, इसको आधा करेंगे तो ये ये बटा दो करेंगे ना तो ये दो रह जाएगा, मतलब दो बटा तीन पाई आर क्यूब। अब आर हमारे पास दिया हुआ है तीन दशमलव पाँच, तो दो बटा तीन गुणा बाईस बटा सात गुणा तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव पाँच और तीन दशमलव पाँच, ये तीन बार गुणा कर दिया आर क्यूब की जगह मैंने। इसके क्यूब निकालने मत बैठ जाइएगा क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस में बहुत ट्रिकी होते हैं ये, तो आप सिंपली पहले इसको छोटी कैलकुलेशन में कन्वर्ट कर लीजिए, उसके बाद इसको सॉल्व करना होता है। तो इसको करते हैं पैंतीस, ये पैंतीस दूनी सत्तर, मतलब ये सात बन गया, ये कट गया सात से, ठीक है, ये भी कैंसिल हो गया है। अब क्या बचा हमारे पास, तीन बचा है और ये बाईस बचा है, ठीक है। अब बाईस को तोड़ देते हैं ग्यारह गुणा दो में, ग्यारह गुणा दो, ये भी सात आ जाएगा, मतलब ग्यारह पैंतीस दूनी सत्तर, सात हो गया, इसको तीन पॉइंट पाँच आ गए और पूरे का भाग तीन आ जाएगा। तो इसको जब करेंगे ये एक दशमलव कुछ आ जाएगा, काट लेते इसको तीन एकम तीन और पॉइंट पाँच है ना, तीन एकम तीन, तो एक दशमलव एक कुछ आ गया, ठीक है। ग्यारह सौ सतहत्तर और सतहत्तर का एक दशमलव एक कुछ आ गया, मतलब ये आएगा लगभग इसके करीब, एटी नाइन के करीब आए ना, नाइन्टी एट के करीब तो आएगा नहीं, काफ़ी दूर हो जाएगा। वैसे भी मैंने इसको सॉल्व करके किया हुआ है तो यही आंसर आता है, लेकिन पेपर में अप्रोक्सीमेशन यूज़ किया हो ना इसमें, तो आपको यही आंसर टिक करना है, ऑप्शन बी राइट आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः क्या हमारे पास, शंकु का आयतन है। अब शंकु का आयतन सीधा ही फॉर्मूला पूछा हुआ है, एक बार तीन पाई आर स्क्वायर एच, तो यही होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, धनात्मक वास्तविक संख्याएं ए और बी के संबंध में कौन सी सर्वसमिका लागू नहीं होती है। अब सभी सर्वसमिकाओं को ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपने आइडेंटिटीज पढ़ी होंगी, ये भी ट्रू है इसमें, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है। अब ये भी ट्रू हो सकती थी, कैसे हो सकती थी? अगर यहाँ पे ए स्क्वायर होता और बी सिंपल दिया होता, ठीक है, क्योंकि a plus b into a minus b क्या होता है, a square plus b square. अब अगर बी यहाँ पे अंडर रूट बी है तो ये तो स्क्वायर नहीं होना चाहिए ना, सॉरी प्लस नहीं होता यहाँ पे, माइनस होता है। अब ये अंडर रूट में होता, अंडर रूट में है सॉरी ये, तो यहाँ पे बी ऐसे होना चाहिए, जबकि बी के ऊपर स्क्वायर दिया हुआ है, तो ये जो है ये गलत है, बाकी सभी सही है, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। आपको मेरा पेस कुछ ज़्यादा फास्ट लग रहा होगा तो आप एक काम कीजिएगा, अगर आपको फास्ट लग रहा है तो थोड़ा स्लो करके इसको देख लीजिएगा, या तो फिर रिवाइंड करके भी आप देख सकते हैं। मैं इसलिए क्वेश्चन को फास्ट करवा रहा हूँ क्योंकि अगर मैं इसको धीरे धीरे करवाऊंगा तो ये वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो अगर आपको ये थोड़ी स्पीड लग रही है तो इसको आप थोड़ा स्लो करके देख लेना। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ क्या है हमारे पास, इसको सरल करना है तो ये भी वही आइडेंटिटी है, ए की पावर एम बटा ए की पावर एन बराबर ए की पावर एम माइनस एन। अब हम क्या करते हैं, इसको ए को भूल जाते हैं, एम माइनस एन ही करते हैं। एक बटा पाँच एम है और एक बटा तीन एन है, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो ऐसे करके, ठीक है। तो तीन माइनस पाँच बटा तीन गुणा पाँच मतलब माइनस दो बटा पंद्रह, तो आ गया यहाँ पे सात की घात माइनस दो बटा पंद्रह, ऑप्शन डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ क्या है, माइनस एक गुणा माइनस दो बटा पाँच का गुणात्मक प्रतिलोम क्या है। गुणात्मक प्रतिलोम का मतलब क्या होता है, किसी चीज से गुणा करने पर उसकी वैल्यू एक हो जाए, ठीक है। तो पहले इसको सॉल्व करते हैं, माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, मतलब टू बाई फाइव आ जाएगा। अब कौन सी ऐसी संख्या से गुणा करें कि उसका गुणनफल एक आ जाए, तो इसका उल्टे से गुणा करेंगे ना, पाँच बटा दो से, तो यही इसका गुणात्मक प्रतिलोम होगा, ठीक है। तो पाँच बटा दो ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सौ दस है, एक सम बहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण एक सौ पैंसठ डिग्री है। अभी इसको निकालने के लिए कैसे करेंगे, पहले हम बाह्य कोण निकालेंगे, क्योंकि बाह्य कोण निकालने के बाद हम तीन सौ साठ को उससे भाग दे देंगे, ठीक है। तो पहले निकालते हैं एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पैंसठ से बाह्य कोण निकल आएगा, तो ये आता है पंद्रह डिग्री, ठीक है। पंद्रह डिग्री हमारे पास एक्सटीरियर एंगल आ गया, ठीक है, बाह्य कोण आ गया। अब टोटल एंगल कितना होता है बाहरी, तीन सौ साठ डिग्री होता है ना, इसको पंद्रह से काटेंगे तो चौबीस आ जाएगा हमारे पास, मतलब हमारे पास चौबीस बहु चौबीस भुजाओं वाला बहुभुज है, ठीक है, भुजाओं की संख्या चौबीस है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन एक सौ ग्यारह क्या है, समांतर चतुर्भुज में अज्ञात एक्स वाई जेड का मान ज्ञात कीजिए। तो एक्स वाई और जेड ये तीन कोण है, ये अज्ञात हैं, ये हमें निकालने हैं। अब ये पैरेलल दी हुई है, ये भी पैरेलल दी हुई है, ये भी पैरेलल दी हुई है। तो अगर ये पैरेलल है तो पहले इसको एक्सटेंड कर देते हैं हम यहाँ पे। अगर ये पचास डिग्री है, ये टोटल एक सौ अस्सी होता है, तो एक सौ अस्सी से पचास के तो एक सौ तीस आ जाएगा, है ना। और अगर ये एक सौ तीस है तो ये भी एक सौ तीस होगा ना। आपको नियम तो पता ही होंगे ज्योमेट्री के, अगर ये 130 है तो ये भी 130 होगा कोण, क्योंकि ये पैरेलल है। अब x बराबर 130 है, अब ये समांतर रेखा पे हैं दोनों, x भी z भी, तो x बराबर z हो जाएगा। और अगर यहाँ पे z कोण ये है तो ये कोण y के इक्वल होगा, क्योंकि ये दोनों पैरेलल है, यहाँ भी और यहाँ भी, ठीक है। तो मतलब इसका मतलब क्या हुआ, x y z तीनों इक्वल है 130 degree. Option B right answer है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 112 क्या है, पाइथागोरस त्रिक में जिसका एक सदस्य 6 है आवश्यक त्रिक होंगे। अभी पाइथागोरस त्रिक का मतलब क्या होता है कि वो तीन नंबर होने चाहिए ना जो पाइथागोरस को फॉलो करें। जैसे इसमें जो ये भुजा है, जो ये भुजा है, जो ये तीसरी भुजा है ना z, ये आना चाहिए under root of x square plus y square, ठीक है। तो ऐसे करके फॉलो करना चाहिए। तो कैसे आएगा, अब ये तो कोई भी फॉलो नहीं करता है, मैंने चेक किया था। इसको देखिए, ये छः का स्क्वायर कितना होता है छत्तीस, आठ का स्क्वायर चौंसठ बराबर दस का स्क्वायर सौ होता है, ठीक है। तो ये इसका योग भी सौ ही होता है ना, तो ये दस का स्क्वायर सौ होता है, मतलब ये पूरा फॉलो कर रहा है, ऑप्शन डी राइट आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 113 में क्या दिया है, 25 विद्यार्थियों में से बहत्तर परसेंट विद्यार्थी विज्ञान में अच्छे हैं। ये अच्छे हैं विज्ञान में, कितने विद्यार्थी विज्ञान में अच्छे नहीं हैं। अब यहाँ पे काफी बच्चे भूल गए होंगे, ठीक है, उन्होंने अच्छे हैं वो निकाला होगा और उसी को आंसर लगा दिया होगा, लेकिन यहाँ पे ट्रिक है, यहाँ पे अच्छे नहीं है पूछा गया। तो पहले एक काम करते हैं, पच्चीस विद्यार्थियों में से बहत्तर परसेंट अच्छे हैं, तो कितने परसेंट अच्छे नहीं है, बहत्तर अच्छे हैं तो सौ में से बहत्तर गए, अट्ठाईस बचे, मतलब अट्ठाईस परसेंट जो है वो अच्छे नहीं है, तो उन्हीं को निकालते हैं ना, बाकियों का हम क्या करेंगे। तो पच्चीस गुणा अट्ठाईस बटा सौ, ये अट्ठाईस परसेंट आ गया पच्चीस का, पच्चीस चौका सौ, सात चौका अट्ठाईस, तो सात विद्यार्थी जो हैं वो अच्छे नहीं हैं। और ये क्वेश्चन मैंने एचपी के एग्जाम में कम से कम तीन चार बार तो खुद ही देख लिया है, हर बार पूछा जाता है, पिछली बार के पेपर में भी ये पूछा गया था क्वेश्चन, ठीक है। तो इसको तो रट्टा ही मार लो आप एक हिसाब से, लेकिन यहाँ पे जो डेटा है वो देख लेना, ये गड़बड़ हो गया तो फिर क्वेश्चन भी गलत हो जाएगा आपका आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 114 है, बारह एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस एक के गुणनखंड होंगे। इसके गुणनखंड ऐसे निकालते हैं, इसको तोड़ देते हैं हम चार और तीन में। अब ये माइनस का है तो दोनों के साथ माइनस जरूर होगा, ठीक है, एक्स तो इनके साथ होगा ही, और ये बारह एक्स स्क्वायर प्लस एक आ गया। अब इसको क्या करते हैं, चार एक्स कॉमन ले लिया, यहाँ से आ गया तीन एक्स माइनस एक माइनस एक आ गया, तीन एक्स माइनस एक आ गया बराबर जीरो। तो ये चार एक्स माइनस एक और तीन एक्स माइनस एक, तो ये हमारे पास गुणनखंड आ गए। आप इनको चेक करने के लिए दोबारा से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोबारा यही बन जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन हमारे पास बी राइट आंसर है, three x minus one into four x minus one.
अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 क्या है? एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज खेली गई 30 गेंदों में से छह बार चौका मारती है, एक चौका ना मारे जाने की प्रायिकता क्या होगी? सॉरी, चौका ना मारे जाने की प्रायिकता क्या होगी? तो कितनी बार चौका मारती है? छह बार चौका मारती है, चौबीस बार चौका नहीं मारती है, तो चौबीस बटा तीस आ गया। कुल गेंदें तीस है, छह बार चौका मारती है, चौबीस बार नहीं मारती है, तो चौबीस बटा तीस आ गया। ऑप्शन बी राइट आंसर है हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक लंबवृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई मीन्स एल स्लांट हाइट होती है, दस सेंटीमीटर है और आधार त्रिज्या सात सेंटीमीटर है, आर बराबर सात सेंटीमीटर है। अब ये होता है शंकु, ठीक है, ये होती है जो मेन हाइट होती है स्टैंडर्ड हाइट, और ये होती है स्लांट हाइट, ठीक है, और ये है आपकी आधार त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है ए बराबर pi r into r plus L, ठीक है। तो पाई आ गया बाईस बटा सात आपका, आर आ गया सात इंटू सात जमा दस आ गया, सात सात कट गया, सात और दस सत्रह, बाईस गुणा सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस चार, चार तीन सात, तीन सौ चौहत्तर आ गया हमारे पास आंसर। ये आंसर तो ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब ये क्वेश्चन स्क्रैप हो जाएगा। वैसे आप भी एक बार खुद से सॉल्व करके देख लेना और फॉर्मूला भी एक बार क्रॉस चेक कर लेना। मुझे मुझे तो लगता है कि ये क्वेश्चन के ऑप्शन जो है वो गलत हैं, आप देख लेना अपने हिसाब से, ठीक है। और अगर आपको कुछ इसमें गड़बड़ लगती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक सौ सत्रह क्वेश्चन है, एक बर्तन में चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर दही है, चार लीटर पाँच सौ सॉरी पाँच सौ मिलीलीटर दही है, पच्चीस मिलीलीटर धारिता वाले कितने गिलासों में से भरा जा सकता है? अब गिलास की गिलास का वॉल्यूम पच्चीस है और टोटल वॉल्यूम है चार लीटर, मतलब चार गुणा हजार, चार हजार पाँच सौ हो गया, मतलब पैंतालीस हो गया। और गिलास कितने एम एल का है? पच्चीस एम एल का। अब इस इन दोनों की यूनिट सेम आ गई ना, एम एल एम एल, ठीक है, यूनिट सेम होनी चाहिए तब जाके क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। तो पच्चीस से कितनी बार गया, पच्चीस से एक बार गया ना, बीस बचा, पच्चीस साढ़ा कितना आ गया दो सौ, तो एक सौ अस्सी हो गया हमारे पास। तो कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन बी राइट आंसर है हमारा। क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह क्या है, कौन सा कथन सत्य है? तीन विषम संख्याओं का योग सम होता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक जमा एक जमा एक विषम संख्या है तो तीन आ गया, विषम हो गया। दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योग सम होता है, एक जमा एक जमा दो बराबर चार आ गया, सम संख्या है। यदि किसी सम संख्या को दो से भाग दिया जाए तो भागफल विषम आता है, नहीं चार को अगर दो से भाग देंगे तो दो आएगा यहाँ पे, ठीक है, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये सही है हमारा, वैसे तो यही आंसर है लेकिन इसको भी देख लेते हैं। सभी अभाज्य संख्या विषम होती है, तो दो अभाज्य संख्या है, ये सम है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर है हमारा। एक सौ उन्नीस क्वेश्चन दिया है, दो से बारह तक की प्राकृतिक संख्याएं लिखिए, इनमें से कौन सी भिन्न संख्याएं, कौन सी भिन्न अभाज्य संख्याएं प्रदर्शित करती हैं। अभी लिखते हैं हम दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह, बारह भी है, बारह भी लिख देते हैं। टोटल कितनी संख्या है, ग्यारह संख्या है ना ये। और अभाज्य संख्याएं कितनी इसमें से, दो अभाज्य है, तीन है, पाँच है, सात है और ग्यारह है, मतलब पाँच है, तो पाँच बटा ग्यारह आ जाएगा हमारे पास answer, option C right answer है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस क्या है, हल कीजिए, इसको हल करना है, कैसे करना है इसका सिंपल तरीका मैं आज आपको बताता हूँ हल करने का। दो सही एक बटा तीन माइनस एक दो बटा तीन। अब एक काम करते हैं, इसको अलग अलग कर देते हैं, दो जमा एक बटा तीन माइनस एक, अब ये माइनस है ना, इसके साथ भी माइनस आना चाहिए, ठीक है, माइनस दो बटा तीन। अब इनको इनको अलग अलग कर लो, दो माइनस एक और इसको अलग कर लो, एक बटा तीन माइनस दो बटा तीन, ठीक है। अब दो माइनस एक एक आ गया, और ये इसमें से एक में से दो गया तो एक बचा, माइनस का एक बटा तीन आ गया। अब तीन में से एक गया तो दो बटा तीन आ गया, तो कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। बहुत ईजी तरीके से हो गया, नहीं तो इसको गुणा करके दोबारा फिर वही आंसर आता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है हमारा। तो दोस्तों ये था HP jbt tet का question paper, जिसको हमने बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व करने की कोशिश की है। अगर आपके इस वीडियो में कुछ डाउट आपके रह गए हैं, जो भी कोई क्वेश्चन आपको अगर समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। कोई भी अगर क्वेरी होगी तो मैं जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा इसमें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो कृपया इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें ऐसी बेहतरीन वीडियोज़ को देखने के लिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।